नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत है आपका उत्तराखंड के खास बुलेटिन में। रुक करेंगे तो उत्तराखंड की तमाम खबरों की तरफ। लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह ने आज बुधवार को उत्तराखंड के राज्यपाल पद की शपथ ली है और गुरमीत सिंह ने राज्य के आठवें राज्यपाल के रूप में शपथ ली है और उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश आर एस चौहान ने उन्हें राज्य भवन में शपथ दिलाई और कार्यक्रम का संचालन मुख्य सचिव एस एस संधू ने किया और समारोह में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी, मंत्रिमंडल के अन्य सदस्य और आला अधिकारी, सेवानिवृत्त सैन्य अधिकारी मौजूद रहे। और उत्तराखंड के नवनियुक्त राज्यपाल लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह के राजभवन पहुँचने पर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने उनसे मुलाकात कर उनका स्वागत किया था। लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह सेना से 2016 में सेवानिवृत्त हुए और उन्होंने सेना में करीब 40 सालों की सेवा दी और इस दौरान उन्होंने 4 राष्ट्रपति पुरस्कार और 2 chief of army staff commendation award प्राप्त किए। और लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह सेना deputy chief of army staff भी रहे और लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह सेना एडजुटेंट जनरल 15 कॉर्पस के कमांडर रहे और वो चीन मामलों से जुड़े, जुड़े मिलिट्री ऑपरेशन के निदेशक भी रहे। दिल्ली के मुख्यमंत्री और आपके राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल 19 सितंबर को उत्तराखंड आएँगे और आम आदमी पार्टी ने अपने Twitter हैंडल से सीएम केजरीवाल के उत्तराखंड दौरे की जानकारी दी है और वहीं केजरीवाल का ये पहला हल्द्वानी दौरा है और इससे पहले वो 2 बार देहरादून आ चुके हैं और उन्होंने अपने 2 दौरे में बिजली गारंटी के तहत 300 यूनिट प्रति महीने बिजली देने की घोषणा के साथ ही कर्नल अजय घोटियाल को सीएम पद का चेहरा घोषित किया था और साथ ही उन्होंने उत्तराखंड को आध्यात्मिक राजधानी बनाने की भी घोषणा की थी। अब तीसरे दौरे में वो फिर कोई बड़ी घोषणा कर सकते हैं। और वहीं आगामी विधानसभा चुनावों को देखते हुए आम आदमी पार्टी ने भूत संकल्प आप विकल्प अभियान तेज कर दिया और आपका दावा है कि इस अभियान को लोगों को भारी समर्थन मिल रहा है और अभियान के तहत कई लोग पार्टी की सदस्यता ग्रहण कर चुके हैं। और आप चुनाव प्रचार समिति के अध्यक्ष दीपक बाली ने कहा कि 20 सालों में कांग्रेस बीजेपी ने प्रदेश को लूटने का काम किया, जिससे अब जनता तीसरा विकल्प चुनने का मन बना चुकी है। उत्तराखंड में नैनीताल बीजेपी जिलाध्यक्ष प्रदीप बिष्ट के घर पर मंगलवार देर रात धमाका होने से हड़कंप मच गया और धमाका होने के कारणों की जांच की जा रही है। भाजपा जिलाध्यक्ष प्रदीप बिष्ट ने हीरानगर आवास में मंगलवार देर रात करीब 12:30 बजे तेज धमाका हुआ।
और इससे घर का मुख्य गेट, दरवाजे और खिड़कियां ध्वस्त हो गई। और बुधवार की सुबह डीआईजी नीलेश आनंद भरने विस्फोट के बाद मुआवजा करने पहुंचे और वहीं कैबिनेट मंत्री बशिंदर भगत और मेयर जोगिंदर पाल सिंह रौतेला भी उनके आवास पर पहुंचे। और मौके पर मौजूद जिलाधिकारी धीराज सिंह गर्ब्याल ने बताया कि जांच के बाद ही धमाके के कारणों का पता चल पाएगा और जांच में फोरेंसिक टीम की भी मदद ली जा रही। और पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार मंगलवार रात साढ़े बारह बजे जोरदार धमाका हुआ, जिससे घर की खिड़कियां और दरवाजे उड़कर दूर गिर गए और एक कमरे की दीवार भी क्षतिग्रस्त हो गई। और मामले की सूचना मिलते ही SP city CO Haldwani, SDM Manish Singh, city magistrate Richa Singh मौके पर पहुंचे और घटना का मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने भी संज्ञान लिया और उन्होंने डीआईजी को जांच का आदेश देकर खुद भी जिलाध्यक्ष से बात की है। और भाजपा प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक ने भी जिलाध्यक्ष से बात की और वहीं प्रदीप बिष्ट का कहना है कि धमाका कैसे हुआ कुछ पता नहीं, लेकिन नुकसान बहुत हुआ है और जांच के बाद ही स्थिति स्पष्ट हो सकेगी। और आसपास के लोगों ने बताया कि देर रात तेज धमाका हुआ और लगा कि कहीं जैसे बम फटा हो और सभी लोग घरों से बाहर निकले तो प्रदीप बिष्ट के घर के दरवाजे और खिड़कियां गिरी पड़ी थी।